एक यह गाइस इस अंकुस कुमार एंड यह वाचिंग वाचिंग वन्चांस दाइंस यूटूब चैनल सुगाइस सबसे पहले मैं अपने सभी व्यूवर्स और सभी सब्सक्राइबर्स को दीपावली की बहुत बहुत सारी बधाईया देता हूं और आसा करता हूं कि आप जि खुशी खुशी मिठाईया खाएं और दीप जलाकर दीपावली मनाएं तो आज हमारे डांस सेशन का टॉपिक है वाट इस क्रम तो गाइस बिना देर के वे चली हम चलते हैं अपने वीडियो पे और जानते हैं कि क्रम क्या होता है और फिर बात करते हैं वीडियो के एंड म है और स्टेप्स बहुत एनरजेटिक होते हैं क्रम की सुरुवात करने वाले युवाओं ने डांस को गैंक्स्टर लाइफ से बचने के लिए एक रास्ते के रूप में देखा था वे बस एक अहिंसक तरीके से क्रोध आक्रमक्ता और निरासा से सकरात्मक रूप से मुक्त ह होना चाहते थे गाइज क्या आप जानते हैं कि क्रम एक सौट फॉर्म वर्ड है और क्रम का फुल फॉर्म होता है किंग्डम रैडिकली अपलिफ्टेड माइटी प्रेस क्रम की रचना दो डांसर्स द्वारा दो हजार के दसक के प्रारंभ में लॉस एंजलेस के दच्छिन मद्व में साइसारेस, टाइट आइज विल्स और जो आतिस बिग मीजो रती द्वारा की गई थी क्रम्पिंग, क्लोइंग डांसिंग एंड सी वाकिंग से विक्सित हुआ है और दोस्तों क्लोइंग का उलेक किये बीना क्रम्पिंग और उसके इतिहास के बारे में बात करन असंभाव है, तो आएए सबसे पहले हम ये जानते हैं कि क्लोइंग डांस क्या होता है, क्लोइंग की सुरवात 1992 में हुई थी, पहले क्लोइंग डांसर का नाम थॉमस जॉनसन था, जिन्हें लोग टॉमी दा क्लोन के नाम से भी जानते थे, वे उस वक्त क्लोइंग entertainment के लिए क्या करते थे, वह एक हिपाप डांसिंग जोकर थे, जो फेस में पेंट लगाकर डांस क्या करते थे, टॉमी एक यहोदी बस्ती में रहने वाले वैक्ती थे, जिन गरीब लोगों को सहर से अलग कर दिया जाता है, उसे यहोदी कहते हैं, उन्होंने अपने समुद जाए में एक आदर्स मॉडल होने और कई यंग डांसर्स के दिल में पिता के रूप में अपनी छवी बनाई आज पचास से भी ज्यादा क्लोइंग ग्रूप्स हैं जैसे हाउस ओफ लोइंग कार्टून क्लोन्स वर्लड वाइड नो कंपैरिजन टाइटेनियम और राइस ट् कि वे ऐसी जगह पर कुछ पोजिटिव कर रहे हैं जहां बहुत नेगेटिविटी है क्रंपिंग तब आया जब युवा क्लोन्स भूड़े हो गएं और टॉमी दा क्लोन और उनके फिलोसिपी से लोग दूर जाने लगें वे कुछ नया और ओरिजनल चाहते थें कुछ ऐस जिसे वो खुद का कह सकें वे खुद को एक्सप्रेस करना चाहते थें और उन्होंने महसूस किया कि उन्हें कमर्सियल हिपॉप से कुछ अलग करना चाहिए क्योंकि उस वक्त मीडिया सिर्फ उसी पर ध्यान दे रही थी क्रंप के चार प्राइमरी मूज्स हैं पहला जैब दूसरा आम स्विंग्स तीसरा चेस्ट पॉप्स और चौता स्टॉंप दोस्तों क्या आपको पता है क्रंप सायद ही कभी कोरिग्राफ किया जाता है जी हां यह लगबग पूरी तरीके से फ्री स्टाइल होता है और यह स्टेज के बजाए बैटल्स और सीजन्स में जादा किया जाता है क्रंप ब्रेक डांसिंग या टौफिंग से बहुत अलग है क्रंप बहुत ही तेज गती आक्रमक और उत्साहित तरीके से किया जाता है ऐसी स्टाइल होने के बावजूद भी क्रंप लडाई या अक्रमकता को कभी बढ़ावा नहीं देता क्रंप टौफिंग या अन्री स्टाइल से कम सटीक है सैधानतिक रूप से ये सभी डांस स्टाइल सेम ग्राउंड से हैं जिसमें उनके स्ट्रीट ओगेंज फ्री स्टाइल नेचर बैटल में शामिल है और ये समानता ही उन्हें हिप आप कल्चर के अंदर लाती है एक्सप्रेशन क्रंपिंग में जरूरी है क्योंकि क्रंप एक्सप्रेशन है आपको लोगों को महसूस करवाना होगा कि आप क्या कर रहे हैं ये ऐसा नहीं है कि आप बस आए क्रंप किये वो भी बिना किसी पॉपस से आईए दोस्तों अब हम जानते हैं कि क्या होता है क्रंप का स्टोरी लाइन यानि एक krump dance को कैसे present किया जाता है पहले नमबर पर आता है atmosphere पहले चरण में krump environment के wives को feel करता है और environment को अपनी उपस्थिती महसूस कराता है दूसरे नमबर पर आता है intro starting में krump पर usually छोटे movements करता है या कभी-कभी krump के character को और concept को introduce करता है तीसरे नमबर पर rounds आता है जहां krump पर combos, material, concept और foundation के combination का use करता है चौथे नमबर पर आता है bunkness जहां krump पर पहले ही अपने rounds के साथ hyped up यानी बहुँ प्रचारित हो चुका हो रहता है और heavy और fast या heavy and fast moves करता है पाचवे नमबर पर आता है krump स्टोरी लाइन के इस पार्ट में krump पर foundation, concepts, material की एक series करता है जबकि 27 स्थिती में हाथ और पैर सरीर से उपरी भाग के सामने आगे बढ़ते हैं चौथे नमबर पर आता है livingness यहां krump पर foundation, concepts, material की series कर रहा होता है जबकि सरीर एक जुकाओ की स्थिती में होता है और सरीर के बाहर हाथ और पैर आगे बढ़ रहे होते हैं और यह उपर का side ward हो सकता है साथवे और आखरी नमबर पर आता है get off जहां krump पर अपनी भावनाओं के साथ उदर जाता है और bang outs, jabs, redundancy and alike जैसे repetitive movements दिखा कर बाहर निकल जाता है So I hope guys अब तक आपको समझ में आ गया होगा कि krump क्या होता है Guys अगर आपके मन में dance को लेकि कोई भी suggestion या question है तो please उसे हमें comment section में बताइए हम उसका जवाब जरूर देंगे वीडियो के थुरू Guys अगर आपको ये वीडियो बहुत पसंद आई हो तो please इसे like and share करना बिल्कुल न भूले और अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से जाके subscribe कर लिजे क्योंकि हम आपके लिए ऐसी dance videos, dance topics और dance tutorials लाते रहते हैं Guys मिलते हैं next video में तब तक के लिए Bye, जहन, Peace कर दो